आज हम बात कर रहे हैं दोस्तों एक ऐसे टॉपिक पर जो इसकी चर्चा हमारे देश में खूब होती है, गली गली होती है, घर घर में होती है, हर ड्राइंग रूम में होती है। लेकिन जब इसको प्रधानमंत्री मोदी जैसा शख्स अपनी रैली में खुलेआम कहता है तो फिर बात देश के एक एक आदमी के दिल तक पहुंचती है। आज मैं बात करने जा रहा हूं मोदी और देश के मुसलमानों की। आप कहेंगे क्यों? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सारी सभाओं में आप, जब से आपको याद हो कि आप उनकी कोई रैली, सभा, कोई भाषण सुन रहे होंगे, 2014 से ही शुरू कर दीजिए, कुछ शब्दों का इस्तेमाल ना के बराबर करते हैं अपनी रैलियों में। मुस्लिम, मुसलमान, पाकिस्तान, मौलाना, ये आमतौर पर उनकी वोकैबुलरी में नहीं है, नहीं बोलते हैं सब चीजें, लेकिन अब बोल रहे हैं और सीधे देश के मुसलमानों से बात कर रहे हैं। मैं आपको वो बात अभी सुनवाने वाला हूं। मैं आपको ये बता रहा था कि आज हम ये डिस्कशन क्यों कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दरअसल देश के मुसलमानों को एक सीधा डायरेक्ट मैसेज दे दिया है। कितना वोट करते हैं मुसलमान भारतीय जनता पार्टी को, मोदी को, इसको फिलहाल भूल जाइए। वैसे मेरे पास वो आंकड़ा है, आठ परसेंट, सात परसेंट, यही रहा चौदह में, यही रहा उन्नीस में, इससे ज्यादा नहीं है। कई कई इलेक्शन में दो तीन परसेंट भी इतना वोट भी जाता है, इतना ही जाता है। लेकिन नरेंद्र मोदी ये बात बखूबी जानते हुए क्यों मुसलमानों से मुखातिब हो रहे हैं? आप कहेंगे जाहिर है उनको वोट चाहिए। भाई वोट तो चाहिए, नेता है, प्रधानमंत्री है, पार्टी के लिए वोट तो चाहिए। लेकिन वो ये बताना चाह रहे हैं कि अगर आप मुझे, मेरी विचारधारा को, मेरी पार्टी को अपना विरोधी मानते हैं तो अब वक्त आ गया कि कम से कम उसके बारे में सोचिए, जरा आत्ममंथन कीजिए, क्या ये सही है। अब जैसे ट्रिपल तलाक वाली बात है, मोदी ने ट्रिपल तलाक हटा दिया। बहुत All India Muslim Personal Law Board से लेकर के तमाम जितने मुसलमानों के संगठन हैं बड़े बड़े, सब ने कहा ये शरिया में दखल अंदाजी है। मुसलमान, मुस्लिम देश के मुसलमानों के मन में ये बात डालने की कोशिश की कि भाई तुम्हारे दीन के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, उसमें दखल दिया जा रहा है, इसको सहन मत करना। नरेंद्र मोदी ने बार बार एक ही बात कही कि देश की मुसलमान बेटी बहन क्या किसी दूसरे धर्म की बेटी बहन से अलग है? उसका घर टूटता है तो उसको कम दर्द होता है क्या? उसका पति तलाक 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 कह करके उसको छोड़ करके चला जाता है, व्हाट्सएप पर तलाक देता है, मेल पर, एसएमएस पर तलाक दे देता है, शराब पीकर तलाक दे देता है, उसका सबसे ज्यादा दर्द किसको होता है? तो ये बात सिर्फ मुस्लिम महिलाओं की भी नहीं है। आपके मेरे घर में भगवान न करे कभी कुछ ऐसी ट्रेजेडी हो जाए, मैं महसूस करूंगा ना, लड़की का पिता महसूस करेगा ना, भाई महसूस करेगा ना। तो वो ये बात केवल मुस्लिम महिलाओं की नहीं है। लेकिन नरेंद्र मोदी ये बात समझाने की कोशिश बार बार कर रहे हैं। अब इसका दूसरा पहलू जरा दूसरे नजरिए से देखिए, मुसलमान क्या सोचते हैं। मुसलमानों को बार बार यह बताया गया कि ये लोग आपके विरोधी हैं, ये लोग आपके दुश्मन हैं, बैरी हैं आपके।
कुछ ठीक है, बयान बहादुर ऐसे भी दूसरी तरफ हैं जिनकी बातों से हो सकता है किसी का मन खट्टा हो जाता हो, लेकिन जब वोट डालने की बारी आती है तो आजकल आज तक मुसलमान ने किसको वोट दिया है देश में? सबसे ज्यादा congress पार्टी को वोट दिया, उसके बाद एक क्षेत्रीय दल जो समाजवादी विचारधारा वाले थे, समाजवादी पार्टी हो गई, राष्ट्रीय जनता दल हो गया, जनता दल हो गया जो पहले था, इनको वोट करते आए। अब आज मुसलमान ये एक किस्म से दोराहे पर खड़ा सोच रहा है कि अब क्या, आगे क्या, क्योंकि इन पार्टियों की पॉलिटिक्स तो धीरे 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 खत्म होती जा रही है, कम होती जा रही है, प्रभाव नहीं रहा। अब मुसलमान सिर्फ इस सोच के साथ अगर वोट करेगा कि मुझे मोदी को हराना है तो वो तो हो नहीं रहा। अगर कोई ये सोच कर भी वोट कर रहा है तो वो नहीं हो पा रहा है। किसी के वोट से कि मेरा वोट खिलाफ जाएगा, मोदी हार जाएगा, ये नहीं चौदह में हुआ, नहीं उन्नीस में हुआ और चौबीस में नहीं होगा, ये हम नहीं कहते, ये देश में होने वाले दर्जनों सर्वे कह रहे हैं, ये देश में विपक्ष की पॉलिटिक्स करने वाले नेता भी मानते हैं ये मोदी नहीं, मोदी को नहीं रोका जा सकता इस चुनाव में। तो मुसलमान क्या करे? हर आदमी चाहता है मेरा वोट खराब ना हो, हर आदमी चाहता है मेरा वोट जीतने वाली साइड की तरफ हो, लेकिन एक हिचक है, एक झिझक है। लेकिन क्या आज देश के मुसलमानों को यह कम से कम सोचना चाहिए हमारा क्या नुकसान है इसमें? अगर आप देश की सत्ता के भागीदार बन जाते हैं, ये प्रोग्राम इसलिए नहीं है कि हम किसी को, किसी के मन में कुछ विचार डालें कि भाई आप ऐसा कीजिए, लेकिन एक थॉट है, अगर आप सत्ता के भागीदार हैं, अगर आपके वोट से सत्ता में आदमी पहुंच रहा है, तो उसकी नीतियों में, उसकी सरकार चलाने की शैली में आपका हिस्सा है और वो हिस्सा उसको आपको देना पड़ेगा। तो क्या आज ये वक्त है कि मुसलमान ऐसा सोचे, देश का क्या सोच पाएगा? इस पर हम लोग बात करेंगे, क्योंकि प्रधानमंत्री की तो जो थॉट है, लाइन है, बिल्कुल क्लियर है। आप नरेंद्र मोदी की बात सुनिए जरा, उन्होंने बात ट्रिपल तलाक से शुरू की थी, लेकिन उसके बाद फिर कहा कि एक मुस्लिम, मुस्लिम परिवार और मेरा परिवार ये अलग नहीं है, ये एक है।
कुछ लोग कभी-कभी कहते हैं उत्साह में कि मोदी ने जो तीन तलाक कानून खत्म किया है, इससे मुस्लिम महिलाओं को लाभ हुआ है। मैं समझता हूं उनको पूरी समझ नहीं है। ये सिर्फ मुस्लिम महिलाओं का भला हुआ ऐसा नहीं है, सिर्फ मुस्लिम महिलाओं को ही लाभ मिला ऐसा नहीं है। कोई भी मुस्लिम महिला किसी की बेटी होती है, किसी की बहन होती है, और जब मां-बाप मुस्लिम बेटी को शादी करवाकर ससुराल भेजते हैं, कितने बड़े सपने देख करके भेजते हैं, लेकिन मन में चिंता रहती है कि कहीं दामाद नाराज हो जाए और तीन तलाक बोल दें, और अगर बेटी घर वापस आ जाए तो पूरा परिवार तबाह हो जाएगा। भाई को चिंता रहती है अगर बहन वापस आएगी तो क्या होगा। मां को चिंता रहती है कि अगर बहन वापस आ जाए तो उसको मैं कैसे पालूंगी। और इसलिए तीन तलाक का कानून खत्म करके, परंपरा खत्म करके हमने सिर्फ मुस्लिम महिलाएं नहीं, पूरे मुस्लिम परिवार को बचा लिया है। उस लटकती तलवार से मुक्ति दिला दी है। ये एक काम इतना बड़ा मैंने किया है कि आने वाली सदियों तक मुस्लिम बेटियां ये मोदी को आशीर्वाद देती रहेगी।
अब यह आशीर्वाद मोदी को कितना मिल रहा है, मुसलमान बेटियों बहनों का, मुसलमान मर्दों का, आदमियों का। मैं डेटा से ही शुरुआत कर देता हूं आज के प्रोग्राम की। चलिए, समीर समीर जी ने डेटा मुझे दिखाया अभी। 2014 में मुस्लिम वोट नरेंद्र मोदी को मिला 8 परसेंट, दो में नरेंद्र मोदी को वोट मिला 8 परसेंट। लेकिन अगला डेटा और महत्वपूर्ण है। इस सर्वे में पूछा गया कि कितने परसेंट मुसलमान चाहते हैं मोदी दोबारा सत्ता में लौटे। आप जानकर हैरान होंगे, हैरान होंगे रिस्पॉन्स में 15 परसेंट मुसलमानों ने कहा, वोट 8 परसेंट मिला था, लेकिन 15 परसेंट मुसलमान कह रहे हैं कि हां मोदी सत्ता में वापस लौटे तो यह अच्छा है। आइए चर्चा की शुरुआत कर रहा हूं मैं। हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, राहुल महाजन जी, प्रोफेसर संगीत रागी जी, समीर चौगांवकर साहब, बहुत स्वागत आप सभी लोगों का। इत्तेफाक ही है, ये कोई प्लान नहीं था कि रागी जी भगवा में आए हैं और <laughs> राहुल जी आज हरा जैकेट पहन करके आए हैं, लेकिन हरा भगवा का कोई झगड़ा नहीं है दोस्तों, बिल्कुल कोई झगड़ा नहीं है।
नहीं, हरा वैसा हरा वैसा वाला है ना, थोड़ा मॉडरेट किस्म का, बीच में देखिए सफेद भी है, तो ऐसा वाला, तो मुसलमान भी मॉडरेट हो रहा है बिल्कुल, ये ये वाला है।
नरेंद्र, हाँ ये नहीं ना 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 अच्छी बात कह दी आपने, मॉडरेट मॉडरेट।
मतलब मैं मैं कहाँ से मुसलमान दिखता हूँ?
एक चीज और क्लियर, एक नहीं क्लियर, ना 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 ना, अरे ये एक, एक लाइट लाइट हार्टेड कमेंट था, उसको ऐसे ना लीजिएगा।
नहीं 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 नहीं, ये आप
लेकिन हाँ, जो हर्षवर्धन जी ने बात की, एक बात क्लियर करके रागी जी के पास में आ रहा हूं। ये वो जो कह रहे हैं, मोदी जो कह रहे हैं ना, ये वो कट्टर शख्स से कह ही नहीं रहे, ये उस मौलाना से नहीं कह रहे हैं, मुफ्ती मौलाना से नहीं कह रहे हैं कि आ, सोचो इस बारे में, ये तो आम मुसलमान से कह रहे हैं। और वो जो कट्टर वाला तबका है उस तक उसका मन बदलने में तो अभी बहुत वक्त लगेगा रागी साहब। लेकिन नरेंद्र मोदी वोट के लिए कर रहे हैं, देश के लिए कर रहे हैं?
मुझे लगता है देखिए
आपके देश का एक पॉपुलेशन जो है, एक बड़ी आबादी जो है चौदह दशमलव दो प्रतिशत या चौदह दशमलव आज के दिन में मुस्लिम आबादी मान करके हम लोग चल रहे हैं कि सत्रह प्रतिशत के आसपास है। यदि वो आबादी राष्ट्र की मुख्य धारा से कटी रहे और एक बहुत बड़ी पार्टी है जो सत्तासीन पार्टी है उसको अपना दुश्मन के तौर पर मानता रहे तो ये ये कोई बहुत देश के लिए भला हो, अच्छा नहीं हो सकता है। वैसी स्थिति में ये नरेंद्र मोदी भी बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि मुसलमानों में जो एक मानसिकता पैदा की गई है कि ये जो पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी जो है वो एंटी मुस्लिम है, मुसलमानों का ये भला करने वाली नहीं है। तो इस माइंडसेट को इन्होंने तोड़ने की कोशिश की है और देखेंगे कि चाहे वो उज्ज्वला योजना हो, चाहे वो किसान निधि सम्मान हो, चाहे वो हाउसिंग स्कीम हो, हर में मुसलमानों की जनसंख्या बेशक आज चौदह दशमलव या तेरह सत्रह दशमलव तीन प्रतिशत, अठारह दशमलव हो, लेकिन जो बेनिफिशियरी हैं इसके ठीक दुगना है, लगभग तैंतीस प्रतिशत बेनिफिशियरी हैं अक्रॉस द स्कीम्स मुसलमानों का। तो नरेंद्र मोदी के राज में बेनिफिशियरीज मुस्लिम है और हिंदू दोनों है। नरेंद्र मोदी की नीतियां, मैं फिर कह रहा हूं, दुगनी दुगनी लाभ मिल रहा है।
आबादी से ज्यादा, आबादी से ज्यादा लाभ मिल रहा है।
आप हाउसिंग स्कीम को देखेंगे तो एक ये ये संसद के अंदर दिया हुआ बयान है। मुख्तार अब्बास नकवी जब थे तो उस समय उन्होंने उस समय दिया था, आज के डेटा में मुझे ध्यान में नहीं आ रहा है। वैसे ही 36 प्रतिशत उज्ज्वला योजना के अंदर, तो ये सिर्फ ये बताने के लिए अभी का जो मामला है, ये देखिए, इसलिए क्योंकि नेहरू के समय से ही जनसंघ को लेकर के और भारतीय बाद में भारतीय जनता पार्टी को ये बताया गया ये हिंदुत्व पार्टी है, ये यदि आ जाएगा तो मुसलमानों का भला नहीं हो।
छत्तीस छत्तीस परसेंट लाभ, वोट आठ परसेंट क्यों? वो तो है, नहीं वो तो है।
लेकिन दूसरे देखिए दो बातें हैं। देखिए हिंद मोहन भागवत जी ने कहा हिंदुत्व की परिभाषा ऐसी नहीं है, हिंदुत्व का मतलब है उसके लिए कोई पराया नहीं है। ये बाकी आइडियोलॉजी ऐसा नहीं करती हैं। इस्लाम और क्रिश्चियनिटी दोनों के लिए है कि बाकी धर्म के दूसरे धर्म वाले उनके लिए दुश्मन है, लेकिन हिंदुत्व जो है वो दूसरे धर्मों को दुश्मन नहीं मानती है। हजारों पंथ, 33 कोटि देवी देवता हमारे हैं, एक और पंथ आ जाए क्या फर्क पड़ता है? कुछ नहीं फर्क पड़ता है। लेकिन सवाल यहां पर आ जाता है कि जो लोग BJP is not anti Muslim, लेकिन आप ध्यान करेंगे तो नेहरू के जो विभाजन हुआ, congress इस देश का विभाजन हुआ, तो नेहरू ने और उनके बाद के उनके शासकों ने, congress पार्टी ने हमेशा सुनिश्चित किया कि उनको मुसलमानों का एक मुफ्त वोट बैंक उनके साथ खड़ा रहे।
BJP is not BJP is not anti Muslim. हाँ। ठीक है,
इसीलिए हिंदुओं का डर दिखाना, हिंदुत्व पार्टियों का डर दिखाना उनके लिए लाजमी था।
आप कह रहे हैं ये गांठ सत्तर साल से पड़ी हुई है, बल्कि जब से संघ है तब से पड़ी हुई है। ठीक है, ठीक है।
बिल्कुल।
अब लेकिन अब हमें पिछले दस साल का एविडेंस क्या बता रहा है? क्या नरेंद्र मोदी की सरकार मुसलमानों के लिए कोई भेदभाव नहीं करती? क्या नरेंद्र मोदी की सरकार या उनकी सोच जो है उसमें कहीं मुसलमानों के लिए नेगेटिव थॉट जो है वो नहीं है। फिर क्यों मुसलमान ऐसे नहीं देख पा रहे हर्षवर्धन जी?
देखिए सौरभ जी, इस देश में बहुत सी चीज़ें ऐसी चली हैं और इस देश में जिसको हम कहते हैं ना, जब हम अंग्रेजों से स्वतंत्र हुए तो बहुत साफ साफ था कि हिंदू और मुसलमान के आधार पर आज़ादी मिली। आज़ादी हमें ऐसे नहीं मिल गई कि चलो ये एक भारतवर्ष था उसको हमने स्वतंत्र कर दिया। बाकायदा जब आज़ादी हो रही तो अंग्रेजों का मान लीजिए, नेहरू और जिन्ना की महत्वाकांक्षा, क्योंकि हम लोग कई बार भारत के लोग हैं तो हम लोग कहते हैं कि जिन्ना की महत्वाकांक्षा थी, लेकिन महत्वाकांक्षा तो नेहरू की भी थी। कोई एक और कैंडिडेट हो सकता था ना। कई बार हम कहते हैं कि किसके नाम पर सहमति नहीं बन रही है तो कोई सहमति बनाई जा सकती है, लेकिन साफ साफ था कि स्वतंत्र भारत हुआ, अंग्रेजों की एक नीति थी, फूट डालो राज करो, बांटो राज करो। फिर नेहरू और जिन्ना दो ऐसी शख्सियत जिनको प्रधानमंत्री से कम पर स्वीकार नहीं था, दो देश बन गया, एक भारतवर्ष रहा, एक हमारा ही हिस्सा काट के और इस्लामिक मुल्क बना दिया गया जो पाकिस्तान बना। तो जाहिर है हिंदू और मुसलमान उनके बीच में है मुश्किलें। कितने लोग पाकिस्तान से आए, कितने लोग यहां से गए, कितने लोगों की जान चली गई, कितने लोगों की संपत्ति चली गई, कौन लोग जिसको कहते हैं ना कि कई पीढ़ी तक वो उबर नहीं पाए, तो ये तो रहेगा। दूसरा, पाकिस्तान के साथ साथ जो मुसलमानों की एक और मुश्किल थी, क्योंकि आक्रांता आए और यहां सब के सब धर्म परिवर्तन वाले हैं, तो वैसे तो ये जिसको कहते हैं ना कि देशज कहावत है, इसको और किसी संदर्भ में नहीं लेना जाना चाहिए, लेकिन कहा जाता है ना कि नया मुल्ला ज्यादा प्याज खाता है।
हाँ,
तो चूंकि भारत में जो कन्वर्ट हुए वो ज्यादा लड़ते हैं हिंदुओं से, वरना दुनिया के दूसरे इस्लामिक मुल्कों के साथ जब ईरान इराक का संघर्ष चल रहा था तो सद्दाम भी भारत में प्रिय था और ईरान भी भारत में प्रिय था, दोनों अलग अलग धारा को लेकर चल रहे थे। अभी भी अमेरिका और ईरान लड़ते हैं, ईरान भी हमारा प्रिय है और दुनिया के दूसरे देश भी प्रिय हैं। अब तो Qatar, Oman, Gulf countries, UAE, Saudi Arabia, ये सब है। वहां के लोगों की वजह से अब यहां बुद्धि थोड़ी खुल रही है, इसको समझिए। नरेंद्र मोदी यूं ही नहीं ओमान और कतर के शासक आते हैं तो उनके साथ वो रोड शो करते हैं, उनको मिलने जाते हैं, उनके लोगों को यहां बुलाते हैं, और अब लोगों को वो लोग प्रोग्रेसिव राह पर चल गए, ये यहां रह गए।
वो वो लोग प्रोग्रेसिव राह पर चल रहे हैं, ये यहां दिखाना चाह रहे हैं।
अब उनको उनके जरिए नरेंद्र मोदी संदेश दे रहे हैं, नंबर एक। नंबर दो, पिछले कुछ समय में किसी भी पैरामीटर पर आप देखें, जो सोशल पैरामीटर्स हैं उसमें बिना किसी संकोच के मैं कहूंगा भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी की सरकार रंच मात्र भेदभाव मुसलमानों के साथ नहीं करती। क्योंकि मुसलमानों के साथ क्या इस आधार पर वो किसी के साथ भेदभाव नहीं करती, लेकिन चूंकि इस देश में इस तरह की राजनीति रही, मुसलमानों के भीतर मुसलमान विरोधी वर्ग है जो मुस्लिम राजनीति को कैप्चर करके रखा है, यह समझना पड़ेगा। भाई जो मौलाना है, जो पुरुष वर्ग है, हिंदू राजनीति करने के लिए आपको महिला को घूंघट में डालेंगे, ये कोई नेता कह दे उसको चार जूता मारेगी पब्लिक दौड़ा के। बड़ा मतलब देशज भाषा में बोल रहा हूं, लेकिन आप कहिए कि कोई नेता खड़ा होकर कहे हमारी महिलाएं हिंदू औरतें इनका घूंघट हटाने जा रहा है, मैं इस मोदी को हटा दूंगा, देखिए वही महिलाएं उतार के मतलब दुरुस्त कर देंगे।
सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं।
यहां आप कहते हैं कि हिजाब नहीं उतारना है, तो हिजाब के खिलाफ तो कोई है नहीं भाई। पता नहीं कितने कितने फैशन ड्रेस आते हैं दुनिया भर के, न्यूनतम वस्त्रों से अधिकतम वस्त्रों तक हम लोग देखते हैं, कोई किसी को मना करने थोड़ी नहीं जाता है। लेकिन जब वो कहते हैं ना मुस्लिम बच्ची का मतलब हुआ सर से पैर तक उसको काली बोरी में बांध दो, तो दिक्कत है। क्या आपको लगता है कि इतने दिनों से ये सब जो चल रहा है, नरेंद्र मोदी की वो बात उन तक नहीं पहुंच रही होगी?
हाँ।
मुझे लगता है पहुंच रही होगी। संघ भी जो कह रहा है वो भी बात पहुंच रही होगी। और जब ऑल इंडिया इमाम एसोसिएशन के अध्यक्ष से लेकर सारे लोग संघ प्रमुख से मिलते हैं, सब एक साथ बात करते हैं, बाकायदा संघ मुस्लिम राष्ट्रीय मंच बना देता है, तो उसका असर होता दिखता है।
अच्छा आ रहा हूं सर। अरे कई बार हाँ
लेकिन वोट वोट अभी भी बहुत कठिन डगर है। आपने चौदह बहुत कठिन है, कुछ जगह मिल जाएगा, लेकिन देखिए ना, आपको याद है ना बरेली से लेकर कुशीनगर तक, हत्या से लेकर निकाल देना तक, लेकिन कुछ वोट जरूर मिलेगा महिलाओं का, ये मुझे लगता है।
वोट नहीं बढ़ेगा आपको लगता है इस बार भी? अच्छा एक चीज मैं आपको बताऊं, जब भी मोदी जो है मुसलमानों की बात करते हैं अपनी रैलियों से, या जब ट्रिपल तलाक मुस्लिम बहनों की ज्यादा बात करते हैं, या उन्होंने अपने अधिवेशनों में दो तीन बार तो कहा है कि आप पसमांदा मुसलमानों के बीच में जाकर के काम करो, कई बार लोग ऐसी चर्चा करते हैं, उनके ही समर्थक, कहीं ऐसा तो नहीं हो जाएगा मोदी जी आडवाणी जी हो जाएंगे।
जाइए।
अब आडवाणी जी तो जिन्ना की मजार पर चले गए थे, सेकुलर बता दिया था जिन्ना को। नरेंद्र मोदी ने ऐसा, नरेंद्र मोदी ने ना कभी टोपी पहनी है
देखिए नहीं मैं देखिए आडवाणी जी पूरा सम्मान के साथ, आडवाणी जी को उस समय था कि अटल जी के ढांचे में वो आना चाहते थे 2009 से मॉडरेट में, और उनको था कि अटल जी अब जो है उनकी राजनीति खत्म हो रही है, तो उस ढांचे में उतरना चाहते थे।
मॉडरेट में,
मुझे नहीं लगता है नरेंद्र मोदी को उस खांचे में उतरने की आवश्यकता है, मुझे नहीं लगता है।
ये अपनी आइडियोलॉजी से कभी इतर नहीं जाएंगे। ठीक है,
ये खांटी 200%, देखिए कहा जाता है ना कि इसे हिंदुत्व जब हम करते हैं तो दो इसके हिस्से हैं, एक तो होता है उसका स्पिरिचुअल डोमेन और एक होता है जो जिसको हम पॉपुलर हिंदुज्म कहते हैं, पूजा पाठ ये सब, जो इटर्नल हिस्सा है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का, जिसका हम पहले कल भी जिक्र रहे हैं, हिंदुत्व जो हिस्सा है वो नरेंद्र मोदी के साथ था, है और बना रहेगा।
ठीक है, मतलब ऐसा ठीक है, बस राहुल जी के पास आना।
और इसमें इस,
राहुल जी,
देखिए, मैं थोड़ा सा पीछे जाऊंगा, ऐसा इसको समझने की ज़रूरत है कि आखिर ऐसा क्यों होता है। आप जनसंघ के ज़माने की बात करें तो जो है श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो हैं, उन्होंने बंगाल में मुस्लिम लीग के साथ सरकार बनाई, ठीक है। उसके बाद अगर आप, मैं वैसे बता रहा हूँ,
congress ने ये याद दिलाया है आज।
नहीं नहीं, मैं इसका मैं
देखिए हिस्ट्री हिस्ट्री है,
हाँ तो,
इसके बारे में जी
ठीक है,
हाँ तो बोलने दीजिए, बोलने बोलने
मैं
हिस्ट्री है।
दीजिए।
उसी दौरान सिंध, अगर हम बात करें, देख कंडीशन वगैरह अभी बात में
बताऊंगा कि किस किस कंडीशन पर बनी थी।
अरे आप आप बोलिए बोलिए।
बात करेंगे, तो हिंदू महासभा जो है उसने सिंध में और जो जो फ्रंटियर, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर था, उसमें मुस्लिम लीग के साथ सुना। तो ऐसा कोई कोई कन्फ्रंटेशन था पहले? ऐसा नहीं था।
देखिए बाद में किस तरह से चीजें हुई,
मोदी जी तो आज कह रहे हैं congress है मुस्लिम लीग की छाप है,
मैं बोल रहा हूँ बाद में क्या हुआ। बाद में जब आप अस्सी के दशक के, जैसे हम कल भी डिस्कशन कर रहे थे, अस्सी के 1980 और उसके बाद चौरासी, उसके बाद bjp ने जब पूरी तरह से राम मंदिर के मूवमेंट जो है वो उठाना शुरू किया, तो मुस्लिम को, मुसलमानों को ये लगा, देखिए ये bjp कराना नहीं चाहती थी या वो ऐसा संदेश नहीं देना चाहती थी, लेकिन मुसलमानों को लगा कि ये जो है हिंदूवादी पार्टी है, हिंदुओं के हक में बात करना चाहती है, दूसरी हमारे लिए बात नहीं करती।
हमारे लिए बात नहीं करती। ओके, ये राम मंदिर से आंदोलन से शुरू आप कह रहे हैं।
दूसरी तरफ मुझे ज़्यादा शुरुआत ये वहां से हुई।
ऑल राइट,
उसके बाद अगर आप बात करेंगे कि जिस तरह आरएसएस पहले से ही ये बात करती आई थी कि भाई हम जो है हिंदुओं की बातों को आगे रखें, हम हिंदू जो है जो जनता है उसकी चीज़ों को आगे रखेंगे, तो आरएसएस और bjp का जो जुड़ाव था ये भी कहीं ना कहीं मुसलमानों को लगा ये हमारे बात कभी नहीं करेंगे। अब मैं आपको डेटा देता हूँ जो लेटेस्ट आ जाते हैं। उन 2020 में बिहार के चुनाव में क्या हुआ, बिहार के चुनाव में 77% मुस्लिम्स ने bjp के खिलाफ वोट किया, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं दो हज़ार इक्कीस में पश्चिम बंगाल में 75% मुस्लिम्स ने bjp के अगेंस्ट वोट किया, ठीक है। उसके बाद यूपी के 2022 के चुनाव में 79% मुस्लिम्स ने bjp के खिलाफ वोट किया, जो भी पार्टी आई उनके खिलाफ वोट। तो बात बिल्कुल सही है कि मुसलमान जो है वो bjp को वोट नहीं करने जा रहा है, वो नहीं करने भी नहीं जा रहा, मैं वो मारने के लिए तैयार नहीं है, वो नहीं करने जा रहा है।
नहीं करता आज भी bjp को अपनी अपनी पार्टी नहीं मानने के लिए तैयार है। ठीक है, ठीक है।
दूसरी तरफ bjp की कोशिश जरूर है, आरएसएस की भी कोशिश है। bjp ने 25,000 जो मुस्लिम नेता हैं उनको आइडेंटिफाई किया है।
अच्छा, लेकिन बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि bjp जितना मुसलमानों के नजदीक जाने की कोशिश करेगी उसकी अपनी राजनीति के लिए नुकसानदेह है, ऐसा भी लोगों के मन में विचार है।
देखिए, मुझे लगता है ऐसा नहीं है। भारतीय जनता पार्टी पहले से जानती थी कि मुसलमान का एक बड़ा वर्ग उसको वोटिंग नहीं करता है और उसमें कोई दो राय नहीं कि भारतीय जनता पार्टी ने इसे स्वीकार किया था। लेकिन 2014 से प्रधानमंत्री मोदी जन, मुस्लिम समाज को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जितने लंबे समय से 70 साल से आप जिस पार्टी को वोट कर रहे हो उसने आपको 70 साल के अंदर क्या दिया है, और 10 साल के अंदर 2014 से लेकर 2024 तक का मेरा कार्यकाल देखिए, मैंने आपके लिए क्या देखा। मैं तो एक प्रधानमंत्री मोदी का जिक्र करना चाहता हूँ कि जब मुख्तार अब्बास नकवी को अल्पसंख्यक मंत्रालय दिया तो मोदी ने बुलाकर मुख्तार अब्बास नकवी से कहा कि अल्पसंख्यक मंत्रालय के लिए आप स्पेशल योजना चलाइए, और आज की तारीख में अल्पसंख्यक मंत्रालय बत्तीस से ज्यादा योजना सिर्फ मुसलमानों के लिए चला रहा है। उसमें से उनके लिए एजुकेशन के लिए उड़ान योजना हो, उनके लिए वजीफा हो, स्कूल फीस देने के लिए हो।
मैं एक बात सिर्फ इतनी कह दूं सर, ये बात ऐसा नहीं कि मुसलमान स्वीकार नहीं करते देश के, हमारे तो हमारे तो प्रोग्राम चल रहा है ना, हम आप हुसैन रिजवी के साथ देखते हैं प्रोग्राम, मोदी मुसलमान प्रोग्राम देखते हैं, खुलकर वो कहते हैं हाँ हमको योजनाओं का लाभ मिल रहा है, जो ये बता रहे थे कि अभी भाई दुगना पॉपुलेशन से रिप्रेजेंटेशन से दुगना लाभ मिल रहा है, वो मानते हैं इस बात को, लेकिन फिर भी वोट देने में हिचक है।
देखिए, टाइम लगेगा इस बात को। ऐसा नहीं है कि दो, 2014 में प्रधानमंत्री मोदी बनकर आकर उन्होंने कह दिया कि आप मुझे वोट दो तो वोट देना शुरू करेंगे। 70 साल का उनके दिमाग के अंदर जो माइंडसेट बैठा हुआ है, एंटी bjp का उनके अंदर माइंडसेट बैठा हुआ है, एंटी आरएसएस जो बैठा हुआ है और समाज का, मुस्लिम समाज के जो ठेकेदार थे बड़े मौलाना, उन लोग लोग
मैं थोड़ा इसको थ्योराइज
नहीं, अब वो
लगातार मुस्लिम समाज
करूंगा।
आपने जो बोला है, ये जो ये जो माइंडसेट बना हुआ है कि bjp हमारी विरोधी पार्टी है, अब ये हिजाब का मामला हो, ट्रिपल तलाक का मामला हो, सीए का, एनआरसी का, इवन कश्मीर 370 का मामला, सब ये बताया जाता है ये सब मुसलमानों तुम्हारे खिलाफ कर रही है bjp, एक
के अंदर जो एंटी bjp अब बदल रहा है, अब ये बदल रहा है ना।
देखिए
एक चीज।
नहीं, लेकिन उनको फेवर में जा रहा है, तीन तलाक तो उनके फेवर में ना, महिलाओं के फेवर में जा रहा है।
देखिए
भाई मौलाना तो बताता है ना कि नहीं ये तो ये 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 ढकना, ये बुर्का, ये
और मौला, लेकिन अब मौलाना वही है,
मुझे
हिजाब,
ये सब जो मौलाना,
ये बताइए,
ये तुम्हारे धर्म का हिस्सा है।
यही जो मौलाना एक समय, जो मौलाना एक समय सारे मुसलमान समाज को कंट्रोल करते थे, आज उन मौलाना को सुनने वाला का तबका बहुत कम हो गया है और
सौरभ जी, मैं
नहीं नहीं नहीं, ये इससे मैं मैं इत्तेफाक नहीं करता।
जनता भी इस बात को मुस्लिम समाज देख रहा है, बहुत कम हो रहा है सर इसका, और इसका
नहीं सर, नहीं, बिल्कुल नहीं,
सौरभ जी,
असर दिखेगा
बिल्कुल नहीं,
सौरभ
आपको इस चुनाव में।
बिल्कुल, मतलब आदरपूर्वक असहमति
जी एक छोटी सी टिप्पणी करना चाहता हूं मैं। सौरभ जी, इस्लामिक थियोलॉजी को इस्लामिक पॉलिटिक्स से यदि आप अलग करते हैं तो इसका मतलब है कि आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। अंबेडकर ने बहुत अच्छा लिखा माय थॉट्स ऑन पाकिस्तान पे, और कहा कि ये जो ब्रदरहुड है ना, इस्लामिक ब्रदरहुड, ये बस इस्लाम के लोगों तक है, दूसरे लोगों के लिए नहीं है। उनका कॉन्सेप्ट है उनकी थियोलॉजी का, दारुल हरब और दारुल इस्लाम। जहां पर दारुल इस्लाम का शासन है वो तो हमारा अपना है, जहां पर इस्लाम का शासन नहीं है उसे हमको इस्लाम के शासन में कन्वर्ट करना है। ये उनका मैंडेट है, थियोलॉजिकल मैंडेट है। आप इसकी गंभीरता को समझिए।
नहीं, नहीं होगा सर, बस एक सेकंड, एक बस, बस एक सेकंड, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं, ये मौलाना का थॉट तो हो सकता है, उसकी मोटिवेशन हो सकती है, आम मुसलमान की बात कर रहा हूं मैं।
सुन लीजिए मेरे, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए। नहीं, आम मुसलमान जब वो मदरसे में जाता है और जब उसको बरेलवी और जब देवबंद में पढ़ाया जाता है, इलेवेंथ सेंचुरी का जिहाद पढ़ाया जाता है कि व्हाट इज जिहाद, इलेवेंथ सेंचुरी का एग्रेसिव जिहाद, तब उसको यही बताई जाती है कि ये काफिर हैं, ये काफिरों का शासन है। आप उसको कहां से निकाल लेंगे?
नहीं तो काफिर का शासन तो congress वाला भी था, फिर फिर congress को क्यों वोट करता था?
नहीं नहीं, देखिए उसी में एक और कॉन्सेप्ट है, दारुल अमन। जब तक दारुल इस्लाम नहीं हो और दारुल हरब है, तहां तक आप दारुल अमन की तरफ उनके साथ आप समझौता करके रहिए।
सर ये थोड़ी सी नाइंसाफी मुझे लगता है। एक आम एक आम शहरी मुसलमान, एक आम नागरिक,
देखिए देखिए देखिए,
और जो
वो वोट करता है, वो वो भी
एक बात मुझे बता दीजिए, मैं एक चीज
पढ़ा
पार्टिसिपेशन
मुझे
लिखा तबका भी है मुसलमानों का
चाहता है, सत्ता का
बता, मैं, मैं एक सुन लीजिए, सुन लीजिए
सर, पढ़ा लिखा तबका भी है
पार्टिसिपेशन चाहता है।
मेरी बात सुन लीजिए, एक दस दस कश्मीर का प्रश्न मुसलमानों के लिए मुस्लिम प्रश्न क्यों बन जाता है?
मुसलमानों का।
नहीं होना चाहिए,
इजरायल के साथ भारत का संबंध मुस्लिम प्रश्न क्यों बन जाता है?
गलत नहीं होना चाहिए,
नहीं होना चाहिए था ना, क्यों हो जाता है? आप समझते हैं कभी?
नहीं है।
टर्की का सवाल जो है, गाजा पट्टी का सवाल भारत के मुसलमानों के लिए मुस्लिम प्रश्न बन जाता है।
मैं भाई इससे मैं इससे इनकार नहीं कर रहा कि भारत का मुसलमान दुनिया के किसी और मुसलमान से रिलेट करता है, करता है रिलेट।
आप मुझे बता दीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सीएए हमको समझ में नहीं आई, पढ़ने के बाद समझ में आई, वो दो, दो मिनट में पंचर बनाने वाले को समझ में आ गई।
हाँ नहीं मैं सर ठीक है, मैं बताया गया उसको, बताया गया ना, मस्जिद से बताया गया उसको।
क्यों? क्यों? क्योंकि उनको बताया गया और उसको वो वही इंपोर्ट करते हैं, उसको वही इंपोर्ट करते हैं, क्योंकि मुस्लिम लीडरशिप भारत के अंदर इन्हीं के कंट्रोल में है।
अरे तो वो मुस्लिम नहीं सर, वो मुस्लिम लीडरशिप तो पार्टियों को देनी है ना, या मुसलमानों के अंदर से निकलेगी वो वो नहीं आ रही, यही तो उनका डिलेमा है कि किसकी तरफ जाएं फिर।
एक मैं तो वही कह रहा हूं, अटल बिहारी वाजपेयी की जो सरकार थी वो बहुत लिबरल सरकार थी मुसलमानों के लिए, लेकिन क्या मुसलमानों ने 2004 में वोट किया?
ठीक है, ये सरकार लिबरल है, ये सर, ये मोदी सरकार लिबरल है मुसलमानों के लिए?
ये इस सरकार का एक बहुत इंटरेस्टिंग फंडा है, appeasement to none,
okay,
everyone is equal, appeasement to none.
अच्छा ठीक है,
यही bjp और जनसंघ का भी नारा रहा है।
ए, ए, एक एक सेकंड, मैं ठीक है, हम इस पर बात कर लेंगे। जो ये कहा आपने, जो कहा उसको समेटने की कोशिश कर रहा हूं, गलत हो तो आप दुरुस्त कर दीजिएगा कि देश का आम मुसलमान भी क्या आइडियोलॉजिकली इस्लामिक आइडियोलॉजी से प्रभावित होकर के इवन एक वोट जैसी चीज भी उसी से प्रभावित होकर के डालता है क्या, या वो केवल ये देखता है ये मेरा नेता, ये मेरी पार्टी, ये मेरे लिए काम करेगा या नहीं करेगा, ये मेरे लिए देश के लिए अच्छा है या नहीं?
देखिए, बहुत हद तक प्रोफेसर साहब सही कह रहे हैं, लेकिन यह भी सच है कि पिछले कुछ समय में जिस तरह से लोगों का रहन सहन, जीवन का तरीका बदला है, उसमें बहुत से चेंजेज भी आए हैं। ऐसा नहीं है कि एकदम से सब कुछ जड़ है। मुस्लिम समाज ज्यादा जड़ है, बड़े धीमे धीमे सुधार की तरफ बढ़ता है, दुनिया के किसी हिस्से में नहीं बढ़ा। और दुर्भाग्य से जब हम भारत में ये थोड़ा सा कुछ कोशिश कर रहे थे तो उस वक्त पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, अफगानिस्तान में, तालिबान, इराक, ईरान में, सीरिया में, यमन में, उन देशों में और ज्यादा वही लादा गया, तो उसका भी दुष्प्रभाव पड़ा।
जी,
लेकिन मुझे लगता है कि अब जो दुनिया बदल रही है उसमें भारत का मुसलमान भी ये सब देख समझ रहा होगा। और मैं फिर से कह रहा हूं, नरेंद्र मोदी बार बार कहते हैं वोट मिले ना मिले, लेकिन देश में हर कोई बराबर है।
ठीक है सर।
सर मैं एक लाइन जोड़ देता हूँ इसमें।
और लिबरल और लिबरल किसी के लिए भी लिबरल और वो कहना ये मैं ठीक नहीं मानता हूं।
सर ब्रेक ब्रेक के बाद हम इसी को कंटिन्यू कर रहे हैं, मैं राहुल जाऊंगा उसके बाद।
लिबरल कोई नहीं होता। क्या मतलब हुआ कोई सरकार मुसलमानों के लिए लिबरल है? क्यों लिबरल होनी चाहिए?
बिल्कुल सही।
बिल्कुल लिबरल नहीं होनी चाहिए। एकदम कानून जैसे एक हिंदू के ऊपर लागू होगा वैसे ही एक मुसलमान, यही लिबरल होने पे आतंकवादी के लिए रोना पड़ जाता है।
अच्छा ठीक है, हाँ।